हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबको आपके अपने यूट्यूब चैनल Shikshan Academy पर। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि आपका Std11Chemistry Practical unit number 2 का Basic_Laboratory_Techniques के अंदर है। फर्स्ट टॉपिक हमने डिस्कस कर लिया था। आज के इस वीडियो में हम सेकंड टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। सेकंड टॉपिक है आपका बेंडिंग Glass Tube। अगर आपके पास कोई Glass Tube है तो आप उसको कैसे बेंड कर सकते हो, मोड़ सकते हो, सिंपल प्रोसेस का यूज़ करके, सामान्य तकनीक का यूज़ करके कैसे आप वहाँ पे उसको बेंड कर सकते हो, ये सीखेंगे हम थियरी के माध्यम से। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो फर्स्ट ऑफ ऑल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। और हमने चैप्टर नंबर 1 का पूरा इंट्रोडक्शन का और जो भी बेसिक चीज़ें हैं उसका वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है, तो उसको आप देखते रहिए, जिससे आपको सभी चीज़ें स्टार्टिंग से पता चलेंगी, तो ज़्यादा आपको इंटरेस्ट आएगा ये सब पढ़ने में। तो देखते हैं यहाँ पे किस तरह से करना है। सबसे देखो बेंडिंग ऑफ Glass Tube, जैसा कि आप लोग जानते हो कि जो हम मान लो लेबोरेटरी के अंदर जो ग्लास होते हैं वो दो टाइप से बने होते हैं, जो कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया हुआ है। अब एक ग्लास को क्या होता है कि कभी-कभी हमें ब्रेक करना पड़ता है, मतलब उसको बेंड करना पड़ता है। तो अगर आपको बेंड करना है तो किस तरह से बेंड करोगे ये आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, to know the basic technique of bending Glass Tube using a simple process. आपको तो पता है, ठीक है, कि गा-, जो ग्लास होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा मान लो बोल सकते हैं क्रिस्टलाइन बोल सकते हो कि अगर आप इसको थोड़ा सा इधर उधर करोगे तो टूट जाएगा, ब्रेक हो जाएगा डायरेक्ट, ये बेंड नहीं होगा, मुड़ेगा नहीं डायरेक्ट। तो इसको हम कैसे मोड़ेंगे, कैसे बेंड करेंगे वो देखते हैं। तो देखो मटेरियल क्या-क्या चाहिए आपको बेंड करने के लिए। अगर आपको कोई भी चीज़ बेंड करना है या फिर कोई काम करने जा रहे हो, आपको पता ही नहीं है कि आपको वो काम करने के लिए क्या-क्या मटेरियल की रिक्वायरमेंट है, तो आप वो काम नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे हमें क्या होना चाहिए, अगर हमें Glass Tube बेंड करना है पता होना चाहिए क्या-क्या चीज़ें लगेंगी। तो मटेरियल देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए, ग्लास, यहाँ पे सबसे पहले आपको Glass Tube चाहिए, ठीक है। सोडा टाइप Glass Tube आपको लेना है। जो दूसरा वाला आता है वो बहुत ही ज़्यादा क्या होगा, बहुत ज़्यादा आपको हीट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वो ऑक्सीजन है, मान लो अलग मटेरियल से बना होता है, उसके हीटिंग पॉइंट लगभग आपका 800 से 1000 डिग्री के आसपास होता है, जो आपके लिए पॉसिबल नहीं है नॉर्मल टेक्निक के अंदर। इसलिए हम यहाँ पे सोडा Glass Tube का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। बोरोसिलिकेट का यूज़ नहीं कर रहे हैं। बोरोसिलिकेट बहुत ही ज़्यादा मान लो अच्छी क्वालिटी का आता है, आप उसको जल्दी से बेंड नहीं कर सकते हो इस सिंपल प्रोसेस से। अगर आप उसको ब्रेक करने जाओगे तो टूट जाएगा, ठीक है, बेंड करने जाओगे तो ब्रेक हो जाएगा, मतलब टूट जाएगा। दूसरा आपको क्या चाहिए, बुनसन बर्नर चाहिए।
ठीक है, बेंड करने के लिए। आपके पास सिर्फ अगर ये दो चीज़ें हैं तो आप कोई भी सोडा ग्लास ट्यूब को बेंड कर सकते हो। बुनसन बर्नर से आप आसानी से जो बोरोसिलिकेट के ग्लास ट्यूब होते हैं उनको नहीं आप बेंड कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, सीधी सी बात है। आगे देखते हैं प्रोसीजर। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा, ये आपके पास क्या है, एक ग्लास ट्यूब है, ये आपके पास क्या है, एक बुनसन बर्नर है। तो बुनसन बर्नर आपको यहाँ पे इस तरह से गैस लाइन से चालू कर देना है और जला देना है। फिर आपको क्या करना है, इस तरह से जैसा इन्होंने पकड़ा हुआ है पिक्चर के अंदर, इस तरह से आपको यहाँ पे ग्लास ट्यूब पकड़ लेना है, ठीक है, मस्त इस तरह से हॉरिजॉन्टल आपको पकड़ लेना है और फ्लेम के आगे ले जाके रख देना है, जैसे कि फ्लेम आपको यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है। और आपको इसको रोटेट करते रहना है, जो भी आपका है यहाँ पे, ठीक है, ग्लास ट्यूब, उसको आपको रोटेट करते रहना है, जिससे एक ही जगह पे हीट ना हो, पूरा का पूरा चारों तरफ से क्या हो, ग्लास रोड आपका हीट हो और आपका जो फिंगर्स है वो भी क्या हो, हीटिंग से बचे रहें और थोड़ा दूर पकड़ना है आपको, इसलिए मैंने बोला 20 से 25 सेंटीमीटर का आपको यहाँ पे ग्लास ट्यूब लेना है। सो, और अब आप जब इसको घुमाते रहोगे, देखो यहाँ पे साइन दिया है इस तरह से रोटेट करने का, आप इस तरह से रोटेट करोगे दोनों तरफ से तो क्या होगा, यूनिफॉर्मली सब जगह पे सॉफ्ट होगा। जब वो हीट होगा तो क्या होगा, सब जगह से यूनिफॉर्म मतलब बराबर से क्या हो जाएगा, वो सॉफ्ट होना शुरू होगा, ठीक। तो उसके बाद क्या करोगे, अब आपको देखना है कि determine in which direction you want to bend the glass tube. अब आपको ये चेक करना है आपको कौन से डायरेक्शन में, सपोज आपने इस तरह से पकड़ा हुआ है और आप इस सोच रहे हो नीचे की तरफ हम यहाँ पे दबाएँ तो नीचे की तरफ, और अपने आगे की तरफ खींच रहे हो तो इस तरह से बेंड होगा। तो आपको ये डिसाइड करना है आप किस तरह से ब्रेक करना चाहते, सॉरी किधर से बेंड करना चाहते हैं। दूसरी चीज़ देखो, अब आपको क्या करना है, धीरे धीरे जो भी आपकी ग्लास ट्यूब है उसको क्या करना है, यहाँ पे रखना है और देखोगे तो बीच में ये क्या होगा, यहाँ पे हॉट होते जाएगा, गर्म होते जाएगा, रेड लाल लाल हो जाएगा, वहाँ पे रेडिश टाइप का हॉट आपको दिखेगा। जब इस तरह से आ जाए तो आपको क्या करना है, बेंट करना शुरू कर देना है। बेंट कैसे करोगे, धीरे से आप उसके ऊपर क्या करोगे, प्रेशर लगाओगे, चाहे अपनी तरफ यूँ प्रेशर करो, जैसे कि आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हो, ये क्या कर रहा है, इधर से इधर से दोनों तरफ से खींच रहे हैं, ठीक है। ये देखो, ये वाले पिक्चर में आपको ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा, ये हॉट एंड है, हमने उसके अंदर रखा हुआ है, जब यहाँ पे सबसे गर्म पार्ट रहेगा तो आप अपनी तरफ क्या करोगे, इसको खींचोगे, ठीक है, एकदम एंड पे पकड़ के। अगर पास में पकड़ोगे तो उतना बराबर से बेंट भी नहीं होगा, ठीक। बट कहाँ पे रखोगे, जब इस तरह से गर्म हो जाए तो उसको सबसे पहले टाइल्स पे ला देना है। आपके पास एक टाइल्स होगा, उसके ऊपर रख के आप अगर बेंट करोगे तो सही शेप में वो बेंट होगा, अदरवाइज़ उसका शेप जो होगा वो बिगड़ जाएगा, प्रॉपर एंगल से वो फॉर्म नहीं होगा। So apply the gentle pressure on the glass tube where it is soften और रेड हॉट जहाँ पे हुआ हो, and bend the glass tube in the desired angle. आप जिस एंगल में चाहते हो, ज़रूरी नहीं है आपको वहाँ पे मेज़र करके ही एंगल बनाना है। आप क्या कर सकते हो, उस हिसाब से अपने 80 डिग्री, 70 डिग्री, 60 डिग्री, 50 डिग्री, जो डिग्री पे आप चाहो उस डिग्री का आप यहाँ पे बेंड कर सकते हो। सो, जब आपका ये हो जाए तो remove from the flame when the desired angle is formed and glass tube is bend. ठीक है, जब बराबर से Glass Tube बेंड हो जाए तो आपको वहाँ से फ्लेम से निकाल लेना है इस तरह से और यहाँ पे वो कर देना है। ठीक, आपको बेंट हो गया एकदम, थोड़ा बहुत शेप आप देखो थोड़ा बहुत तो गर्म रहेगा तो आप टाइल्स पे रखोगे तो ठीक है, अपने हिसाब से उसको चेंज कर सकते हो और टाइल्स पे रख दोगे कुछ टाइम के लिए, जिससे वो जो आपका, अ, Glass Tube है वो क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, कूल हो जाएगा। आगे glass tube can be bent into various angle as shown in the figure below. देखो अभी देखते हैं कौन कौन से एंगल में आप इसको ड्रॉ कर, मतलब बेंट कर सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे आप देखोगे तो प्रॉपर ये वाला आपका बढ़िया से इन्होंने बेंट किया हुआ है। तो यहाँ पे देखोगे तो ये दोनों में क्या है, बराबर से बेंट नहीं हुए हैं। देखो यहाँ पे आप 60 डिग्री, 90 डिग्री, 120 डिग्री इस तरह से आप क्या कर सकते हो, बेंट कर सकते हो। लेकिन आपको बेंट करते हुए ध्यान रखना है कि कोई एक ही पोर्शन पे बहुत ज़्यादा गर्म ना हो जाए, मतलब आपको रोटेट करते रहना है। अगर आपने रोटेट नहीं किया तो क्या होगा, एक ही जगह पे ज़्यादा बे-, गर्म हो जाएगा और आप बेंट करने जाओगे अपनी साइड, हो सकता है पीछे उधर साइड ज़्यादा गर्म हो तो उधर, तो अपने आपके साइड क्या होगा, प्रॉपर बेंट नहीं होगा, जैसे आप यहाँ पे मोड़ना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको दो अलग-अलग पिक्चर दिए गए हैं, तो इसमें आप देखोगे तो ये आपका क्या है, इम्प्रॉपर, मतलब बराबर से इसको हीटिंग नहीं मिला। अगर अच्छे से हीटिंग नहीं होगा तो आपका क्या होगा, इस तरह से बेंडिंग होगा। और ये भी ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा हीट भी ना हो जाए, बहुत ज़्यादा अगर गर्म हो जाएगा तो क्या हो, पिघलने लगेगा, तो आपका बेंडिंग कुछ इस तरह से दिखेगा। ठीक है, तो आपको दोनों चीज़ें ध्यान रखना है, ना बहुत कम बेंडिंग हो ना बहुत ज़्यादा बेंडिंग हो। और इसमें आप देख रहे हो तो इस तरह से अलग-अलग हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे बेंड कर सकते हैं ऐसे एंगल्स के अंदर। हो सकता है आपको प्रैक्टिकल में ये चीज़ें दी जाए, ठीक है, अगर नहीं दी जाती तो भी आपको पता होना चाहिए बेसिक टेक्निक्स कैसे आपको ये बेंड, मतलब आप कैसे भी किसी भी Glass Tube को बेंड कर सकते हो। इसलिए हम क्या किए है, पूरा सीरीज़ ही ला रहे हैं, जहाँ पे चैप्टर नंबर 1 तो हमने करा ही दिया है, चैप्टर नंबर 2 भी इस तरह से हो जाएगा। सभी चैप्टर का आपको यहाँ पे थियोरेटिकल नॉलेज मिलेगा और जो पॉसिबल होगा प्रैक्टिकल, उसका प्रैक्टिकल नॉलेज भी आपको दिया जाएगा। ठीक है, जनरली ये प्रैक्टिकल ही है, बट यहाँ पे करा नहीं रहे हम क्योंकि हमारे पास इतने इक्विपमेंट, हमारे पास इक्विपमेंट अवेलेबल नहीं है, हम करा नहीं सकते। तो आपको क्या करेंगे, पिक्चर के माध्यम से सभी चीज़ें समझाने वाले हैं। ठीक है, आगे देखिए, अब देखो प्रिकॉशंस क्या लेने हैं। प्रैक्टिकल तो आपका ख़त्म हो चुका, क्या चीज़ें हमें करना था, कैसे करना था। जब भी आप प्रैक्टिकल कर रहे हो तो आपको जो भी प्रिकॉशंस आपको बोला जाए उस प्रिकॉशंस का आपको ध्यान रखना है। अदरवाइज़ डिफरेंट डिफरेंट इंसिडेंट्स आपके साथ हो सकते हैं लैब के अंदर। देखो पहला तो heat at least 4 to 5 centimetre of tube at a point of bending. जब आपको बेंड करना है तो क्या 4 से 5 सेंटीमीटर लेंथ का ट्यूब होना चाहिए at the point of bending, क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटा रहेगा तो नुकसान ही करेगा, आपके हाथ चलने के चांसेस रहते हैं। दूसरा, keep your, keep your face far and hold the glass tube away. जब भी आप बेंड कर रहे हो या हीट कर रहे हो तो अपने जो आपका फेस है उसको क्या करने का, Glass Tube से दूर रखना है आपको, ठीक है। और दूर से अच्छे से मतलब क्या करना, बढ़िया अच्छे साइज़ का Glass Tube लेना है और दूर से थोड़ा पकड़ना है जिससे आपकी उंगली भी बराबर रहे, सलामत रहे। चलिए थर्ड देखते हैं क्या चीज़ें हैं। Never bend the glass tube by force. आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा प्रेशर लगाना है, एकदम फोर्स बहुत ज़्यादा एक ही बार में आप सोचो कि मैं बेंड कर दूं तो ऐसा आपको बेंड नहीं करना है। So doing so can break the tube. अगर आप हो सकता है जल्दी से मतलब ज़्यादा फोर्स से आप उसको बेंड करना चाहो तो ट्यूब आपका ब्रेक हो सकता है, ठीक। इसलिए प्रॉपर अमाउंट में आपको देख लेना हीट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर हीट नहीं हुआ रहेगा अच्छे से तो बराबर बेंड नहीं होगा, ज़्यादा हीट हो जाएगा तो भी बेंड सही से नहीं होगा। इसलिए प्रॉपर बेंड मतलब हीट होना चाहिए तभी आपको बेंड करना है। आगे एक चीज़ देख लेते हैं जो भी है थोड़ा इसके क्वेश्चंस वाइबा के। अब आपने ये प्रैक्टिकल किया, हो सकता है आपके सर टीचर्स आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे, अब वो क्वेश्चन से रिलेटेड हम मान लो क्वेश्चन देख लेते हैं, उसका आंसर देख लेते हैं, जो कि आपके कुछ टेक्स्ट बुक में भी एक दो क्वेश्चन इसको दिए होंगे। चलिए question number 1, why glass tube is red hot condition bent slowly. अब जो मान लो glass tube red hot condition में हो, वो धीरे धीरे क्यों स्लोली हम उसको बेंड करते हैं, तो देखो the glass will soften after heating. जब हम ग्लास को हीट करते हैं तो वो क्या होगा, सॉफ्ट हो जाएगा। Hence gentle pressure must be applied while bending. हमें क्या करना चाहिए, थोड़ा थोड़ा प्रेशर लगाना चाहिए और भी जेंटली, अचानक से एक साथ नहीं प्रेशर लगा देना है पूरा, ठीक। Next question, why is the glass tube rotated while heating. जब हम उसको हीट कर रहे हो Glass Tube को, क्योंकि हमें उसको रोटेट क्यों करते रहना है बार बार, ये आपको बताना है। To ensure uniform heating glass tube is rotated. हमें क्या है ये चेक करने के लिए जो हमारा Glass Tube है वो प्रॉपर मतलब सभी जगह पे एक जैसा उसको हीट कर रहा है, इसके लिए। तीसरा है give an example where bent glass is used. हमें एक ऐसा एग्जाम्पल देना है जहाँ पे बेंट ग्लास का यूज होता है। So bent glass is used in the distillation process. जब आप देखोगे डिस्टिलेशन प्रोसेस जो आता है, फिल्ट्रेशन प्रोसेस आप देखोगे तो वहाँ पे क्या होता है, इस सब चीज़ों का यूज़ होता है जहाँ पे बेंट ग्लास आपके यूज़ किए जाते हैं। अगर आप फनल देखो तो फनल भी इस तरह से कुछ बनाया जाता है, ठीक है। या डिस्टिलेशन भी जब हम करते हैं, डिस्टिलेशन क्या होता है इसके बारे में पूरा वीडियो आएगा जो कि चैप्टर नंबर 2 में ही है, इसके बारे में पूरा वहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा मैं, ठीक। So what is the composition of soda glass. तो सोडा ग्लास किस किस चीज़ों से बना होता है ये भी मैंने बताया था। तो सोडियम यहाँ पे देखो N A two S I O three ठीक है, सोडियम यहाँ पे दूसरा C S I O three and four S I O two से ये मिलकर बना होता है, ठीक है, सोडा ग्लास। आगे है can we heat apparatus made up of soda glass, क्या हम हीट कर सकते हैं जो भी सोडा ग्लास से बने हुए एपरेटस है? So no, why, because it breaks on heating. If you heat, मान लो ज़्यादा हीट करते हो तो ये क्या हो जाएंगे, ब्रेक हो जाएंगे। इसलिए हम लेबोरेटरी के अंदर ज़्यादातर बोरोसिलिकेट ग्लासवेयर का यूज़ करते हैं। और यहाँ पे आपको ये क्या बोलते हैं, बेंड करने के लिए सोडा ग्लास का यूज़ किया गया क्योंकि ये आसानी से बेंड हो जाता है। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो कैसे बेंड करना है आपको पता चल गया होगा और क्वेश्चंस के आंसर भी आपको मिल गए होंगे काफ़ी। अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है आपके माइंड में है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। So thank you very much. Video को शेयर करते रहिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे हम नेक्स्ट टॉपिक को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। So thank you.